हाँ लोकेश,
नहीं था सर।
नहीं लोकेश ने हाथ खड़ा कर रखा, पता नहीं क्या हो गया, क्या हो गया?
हाँ जी सर। और सर दबा के देख रहा था, गलती से हो गया।
तू टाइम पास ना करो। चलो कहाँ गई, हम्म, चलो अर्क में कोई डाउट तो नहीं है ना किसी को? आगे शुरू करें? चलो नेक्स्ट जो उपवेश दे रखा है हमारे सिलेबस में वो दे रखा है हमारे पास SNUHI। देखिए ना SNUHI सब लोगों ने, अरे हाँ देखिए ना, क्योंकि बहुत सारी वैरायटीज है, अगर आसपास गांवों में भी घूमते हो या हर्बल गार्डन वगैरह में, मतलब कैक्टस ऐसा प्लांट है जिसकी बहुत ज्यादा वैरायटी अवेलेबल है।
यस सर।
ठीक है, छोटे से लेकर बड़े तक बहुत सारी वैरायटीज है जो कैक्टस की हमारे आसपास मिल जाती है। उसी में से एक जो स्पेसिफाई वैरायटी है वो कहलाती है हमारी SNUHI। ठीक है, SNUHI के बारे में अगर कभी पहले रसशास्त्र या उसमें पढ़ा हो तो SNUHI basically वो शीर के बारे में पढ़ा है ना, कि जहाँ भी शास्त्रों में हमारे शीर के बारे में या जहाँ पे भी सार सूत्र के बारे में या क्षार के बारे में जहाँ पे भी लिख रखा है, उन हर जगह जो हमें स्पेसिफाइली जो रेफरेंस मिलता है वो मिलता है SNUHI का। ठीक है, SNUHI basically variety किसकी है? कैक्टस की है। और इसमें से क्या है, एक व्हाइट कलर का फ्लूइड कंटिन्यूअसली निकलता है जिसको कहते हैं हम SNUHI शीर। अगर कभी इसको कलेक्ट करना हो तो कलेक्ट करने के लिए बेसिकली क्या करते हैं कि इसके प्लांट्स में एक सिंपल इंसिजन देते हैं और सिंपल इंसिजन देके उसका जो फ्लूइड है उसको कलेक्ट किया जाता है। लेकिन SNUHI शीर में जो स्पेसिफिक हमें याद रखना होता है वो क्या है कि कभी भी देखना, अगर तुम्हारे लोगों के घर के आसपास अगर SNUHI लगा हुआ हो तो उसको जाके देखना कि कभी उसको दिन में काट के देखना। ठीक है, सिंपल ब्लेड या कोई चक्कू लेना और उसमें पूरा पेड़ मत काट देना, ठीक है, उसमें सिंपल एक इंसिजन देख के देखना और दिन में देखना कि उसमें से क्या निकलता है। क्योंकि SNUHI की स्पेसिफाइडली कैरेक्टरिस्टिक होती है कि अगर आप इसको दिन में काटते हो तो इसमें से एक ट्रांसपेरेंट फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर निकलता है, और अगर इसको सूर्य उदय से पहले या सूर्य अस्त के बाद अगर रात की अवस्था में काटा जाए तो उसके अंदर से जो फ्लूइड निकलता है वो बेसिकली व्हाइटिश कलर का डिस्चार्ज होता है। और जो वो व्हाइट कलर का जो फ्लूइड हमें कलेक्ट होता है वो स्पेशली शास्त्रों में लिखा गया है SNUHI शीर के लिए। तो आज उसी के बारे में बात करेंगे कि SNUHI क्या हो सकता है, साइन और सिम्टम्स की आते हैं, क्योंकि बेसिकली क्या है कि जैसा अभी हमने पिछले में अर्क के बारे में बात करी उसी तरह से है, इरिटेंट सी है कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेट सिम्टम्स प्रोड्यूस नहीं करता है, सिर्फ जनरलाइज अगर कहीं लग जाए उसका जो मिल्क की सिक्रीशन है तो वो जस्ट ब्लिस्टर्स की फॉर्मेशन करता है और ईचिंग प्रोड्यूस करता है, जो सबसे इसका मेन कॉज है। लेकिन अगर गलती से, क्योंकि कैक्टस प्लांट है तो इस चीज की पॉसिबिलिटी तो लगभग ना के बराबर है कि कोई इसको खा ले, ठीक है, क्योंकि कैक्टस वगैरह के बारे में जो कहा जाता है कि उसमें उसको यूज तो करते नहीं, लेकिन आज के टाइम में क्या है कि अगर जैसे पिछले कुछ दिनों में अगर न्यूज़ में या बाकी फेसबुक वगैरह पे आप लोगों ने शायद बहुत ज़्यादा पढ़ा होगा कि आजकल इंडिया के अंदर एक अलग तरह की फार्मिंग बहुत ज़्यादा डेवलप हो रही है। ठीक है, ड्रैगन फ्रूट के बारे में सुना है कभी? हम्म? पिछले कुछ टाइम में फेसबुक पे या नेट वगैरह पे कहीं ड्रैगन फ्रूट्स फार्मिंग के बारे में पढ़ा है या सुना है कहीं?
यस सर सर उसका नाम चेंज कर रही थी बीजेपी सरकार कमल कुछ रख दिया था आम कमल।
हाँ हाँ, क्योंकि आज, हाँ, आजकल के इंडिया के अंदर मतलब पहले नहीं होती थी, लेकिन आजकल जो हमारे ड्रैगन फ्रूट फार्मिंग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। और वो बेसिकली जो प्लांट है वो कैक्टस वैरायटीज की है, और जो हमारे स्नोई है उससे काफी हद तक मिलता जुलता है, तो इसीलिए इसकी उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो बेसिकली स्नोई होता क्या है, अगर कैटेगरी की बात करें तो कैटेगरी वही है जो अर्क के बारे में बताई गई थी, इरिटेंट्स पॉइजन है। ठीक है, जो हम उसकी अकॉर्डिंग टू the purpose जो उसकी क्लासिफिकेशन करते हैं उसके अंदर जो इरिटेंट्स पॉइजन है उसके अंदर ही इसको लिखा गया है कि अगर कहीं भी लोकली ये लग जाए तो बेसिकली इरिटेशन और इन्फ्लामेशन कोज करता है, जो इसके दो मेन सिम्टम्स है। और अगर इसको इंटरनली अगर ले लिया जाए तो इंटरनली लेने की वजह से भी क्या है कि डेथ होने के चांसेस इरिटेशन पॉइजन में लगभग ना के बराबर होते हैं। इरिटेंट्स क्या करते हैं कि जो हमारी अंदर की इंटरनल म्यूकोजा है, जो इंटरनल ऑर्गन्स पे जो भी म्यूकोजा है, वो धीरे धीरे क्या करते हैं, उनको इन्फ्लेम करना शुरू करते हैं। इन्फ्लेम करते हैं, जो वहां पे आर्टरीज और वेन है धीरे धीरे उनको डैमेज करना शुरू करते हैं, जिसकी वजह से बेसिकली जो हमारे पॉइजनस सिम्टम्स है वो प्रोड्यूस होना शुरू होते हैं। लेकिन ऐसी कंडीशन में जो डेथ होने के चांसेस है वो लगभग ना के बराबर होते हैं। तो वही इसके बारे में बताया गया कि कैटेगरी बेसिकली क्या है, इरिटेंट्स पॉइजन है। ठीक है, और जितने भी इसके जो साइन और सिम्टम्स होंगे वो बेसिकली किससे रिलेटेड होंगे, जो हमारे इरिटेंट्स पॉइजन के बता रखे हैं। अगर लैटिन नेम्स की बात करें तो लैटिन नेम जिस इसको लिखा गया है वो क्या है, यूफोर्बिया नेरिफोलिया। बाकी इसकी अलग अलग वैरायटीज है, अलग अलग उनके लैटिन नेम्स है, लेकिन जो हमारे इसमें टॉक्सिकोलॉजी के जो सिलेबस में लिखा हुआ है, जो सिलेबस में हमारे है, वो सिर्फ इसकी एक ही वैरायटी के बारे में लिखा गया है, यूफोर्बिया नेरिफोलिया, जो बेसिकली पॉइजनस है। और अगर इसकी जो नीचे एक सबसे नीचे देखो इसी स्लाइड में एक चीज दिखाई दे रही है, जातियां। ठीक है, जातियां तीन हो सकती है, चार, इसके बारे में अभी आगे जाके बात करेंगे। तो इसमें से जो चार धारा है, जो हमारी यूफोर्बिया नेरिफोलिया है वो बेसिकली कौन सी होती है, हमारी चार धारा। सबसे ज्यादा कॉमन देखा होगा कि कभी भी कैक्टस का प्लांट देखना, कैक्टस के प्लांट की जो वॉल्स होती है वो बहुत तरह की हो सकती है, सर्कुलर भी हो सकता है, उसकी तीन लेयर्स भी हो सकती है, चार भी हो सकती है, पांच भी हो सकती है। उसके अकॉर्डिंग जो इसकी क्लासिफिकेशन है उसको हम डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन जो यूफोर्बिया नेरिफोलिया होते हैं वो बेसिकली होता है हमारा फोर वॉल्स। ठीक है, English name common milk hedge और फैमिली इसकी यूफोर्बियासी। माइक बंद रखा करो यार, कितनी बार बताया, जब तक कुछ पूछा ना जाए जब तक बंद रखा करो। हम्म, कोई डाउट यहाँ तक किसी को कोई सवाल आ रहे हो दिमाग में?
ठीक है, ठीक है, उसके बाद बात करते हैं पर्याय की। पर्याय बेसिकली पिछली बार भी हमने बात करी थी, पर्याय क्या हो सकता है कि कोई भी चीज, जैसे कोई भी प्लांट है उसको हरियाणा में अलग नाम से जाना जाता है, राजस्थान में अलग नाम से जाना जाता है, तो उससे रिलेटेड जो भी उसके अलग अलग लैंग्वेजेस में जो भी उसके नाम है वो सब क्या कहलाते हैं, उसके पर्याय। तो स्नूही के बेसिकली जो पर्याय सबसे ज्यादा यूज होते हैं, जो हमारे हरियाणा में यूज होता है वो बेसिकली सेहुंड और स्नूही। राजस्थान में जो इसका सबसे ज्यादा यूज करते हैं वो सेहुंड और धार। धार मतलब, धार का मतलब क्या होता है कि कोई भी शार्प ऑब्जेक्ट। और बेसिकली कैक्टस क्या होता है, कैक्टस के अंदर जो कांटे होते हैं वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और शार्प होते हैं। उस और राजस्थान जैसे क्लाइमेट में जो कैक्टस है वो बहुत ज्यादा मिलता है, क्योंकि ज्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती नहीं, जंगली प्लांट है, और जहां भी प्रॉपरली रेत होती है वहां पे कैक्टस बहुत इजीली डेवलप करता है। तो वहां पे जो सबसे ज्यादा इसको राजस्थान में जो जाना जाता है वो जाना जाता है इसको धार के नाम से। इसके अलावा इसके दो पर्याय और जो जनरली हम यूज करते हैं, सुधा और वज्री। ठीक है, वज्री का मतलब होता है कठोर, कोई भी ऐसी चीज जो बहुत ज्यादा स्ट्रोंग हो। कभी कैक्टस के कांटों को देखना और उनको पकड़ के तोड़ने की कोशिश करना, जैसे हमारे पास कीकर होती है, बबूल होती है, उसके जो कांटे होते हैं ना वो बड़ी इजीली टूट जाते हैं। लेकिन कभी कैक्टस को देखना, कैक्टस के जो एक तो जो हमारे थॉर्न्स होते हैं वो कैसे होते हैं, कंबाइंड फॉर्म में। कभी भी कैक्टस को देखना, कभी भी सिंगल कांटा नहीं मिलेगा उसके ऊपर, उसके ऊपर या तो तीन के ग्रुप्स में या चार के ग्रुप्स में होते हैं, और वो जो उनका जंक्शन होता है बहुत ज्यादा स्ट्रोंग होता है। इसलिए जो उसका एक पर्याय हमने हमें दिया गया यहाँ पे वज्री। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। चलो उसके बाद आता है रसपंचक के बारे में। जो भी अभी हमने इससे पहले जितने के भी विषयों के बारे में पढ़ा या उपविष के सामान्य गुण पढ़े, तो सामान्य विष कैसे होते हैं, बेसिकली उष्ण और तीक्ष्ण होते हैं। क्योंकि जब भी हम विषयों के सामान्य गुणों के बारे में बात करते हैं, क्योंकि विष उष्ण और तीक्ष्ण होता है, बेसिकली कोई भी तरह का विष क्या होता है, पित्त प्रकोपक होता है, कि वो बॉडी के अंदर जाते हैं और बॉडी के अंदर जाने के बाद जो हमारे वात और कफ है उनका धीरे धीरे शमन करना शुरू करता है और पित्त का प्रकोप करना शुरू करता है। तो उसी के अकॉर्डिंग जो इसके रस लिखा गया वो लिखा गया कटु रस। कटु रस भी बेसिकली पित्त प्रकोपक होता है। गुण इसके लिखे गए लघु और तीक्ष्ण, कि हल्का होता है, पूरे शरीर में बहुत इजीली डाइजेस्ट होने लगता है। इसके अलावा तीक्ष्ण, तीक्ष्ण गुण प्रधान होने की वजह से पित्त का प्रकोप करता है और शरीर में जो हमारे ब्लिस्टर्स की फॉर्मेशन है, जो ईचिंग की फॉर्मेशन है, उनके पित्त प्रकोपक जो भी हमारे लक्षण है उनको उत्पन्न करना शुरू करता है। वीर्य उष्ण और विपाक कटु। ठीक है, इसको याद कर लेना, इसके बारे में गुण है बेसिकली समझाने की कोई जरूरत तो है नहीं। उसके बाद आती है जाति, कि अगर हम इसको क्लासीफाई करते हैं तो बेसिकली जो हमारी स्नूही या कैक्टस की जो भी हमारी क्लासिफिकेशन होती है वो क्लासिफिकेशन होती है अकॉर्डिंग टू इस स्ट्रक्चर। कि जब आपने किसी चीज को देखा तो उसकी जो स्ट्रक्चर है उसके अकॉर्डिंग हम इसको क्लासीफाई कर सकते हैं। तो सबसे कॉमनली जो आजकल जैसे हम ऑफिसों में भी देखते हैं या घरों में देखते हैं तो जो यूज करते हैं वो कौन सा होता है हमारा राउंड कैक्टस। देखिए ना कि घरों में या ऑफिसों में छोटे छोटे कैक्टस के प्लांट्स लगा के रखते हैं राउंड कलर के। इसके अलावा उसकी जो लेयर्स हैं जो उसको फॉर्म करती हैं उसके अकॉर्डिंग वो तीन धारा, चार धारा, पाँच धारा, छह धारा, सात धारा और नागफणी इत्यादि और भी अलग अलग तरह की बहुत ज्यादा वैरायटीज है जो इसकी अवेलेबल होती है। ठीक है, लेकिन जो हम सबसे कॉमनली जो स्टडी करते हैं वो करते हैं तीन से लेकर सात तक जो उसकी लेयर्स होती है, और इसके अलावा नागफणी जो सबसे ज्यादा मोस्ट कॉमनली हमारे हरियाणा में और राजस्थान में देखने के लिए मिल जाती है। ठीक है, जैसे ये पहला डायग्राम दिखाई दे रहा है, पहले डायग्राम में जो बेसिकली वैरायटी है वो है थ्री, उसकी चार धारा। इसको देखो, धारा से मतलब क्या है कि जो उसके बॉर्डर्स फॉर्म होते हैं, पहले पढ़े हैं ना, तो जो इसके जहां कांटे होते हैं, कांटे वाले जो उसके एंगल्स है उसके अकॉर्डिंग हम उसको क्लासीफाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले वाली में देखो, पहले वाली में जो उसके कांटे हैं वो बेसिकली एक दूसरे से 90 डिग्री के एंगल पे और चार उसके जो अलग अलग बॉर्डर्स हैं उनको फॉर्म कर रहे हैं। जो उसके नीचे फ्लैट सरफेसेस है, कांटे तो है लेकिन कांटे क्या कर रहे हैं कि स्पेसिफाइली वहां बॉर्डर की फॉर्मेशन ना करके जो उसका फ्लैट सरफेस है उस पर ग्रो कर रहे हैं। ये वैरायटी कहलाती है हमारी नागफनी। और उसके अलावा जो इधर लास्ट में दिखा रखी है वो है बेसिकली पांच धारा, कि जो उसके जो एंगल्स है वो एक दूसरे के 90 डिग्री पे थे, लेकिन इसके अंदर क्या है कि एक की बजाय वहां पे जो उसके बॉर्डर्स है वो पांच फॉर्म हो रहे हैं। ये कहलाती है हमारी पंचधारा स्नो। नेक्स्ट साइन और सिम्टम्स, कि अगर साइन और सिम्टम्स की बात करें तो किसी भी चीज के जब बात करी थी स्थावर या जांगम विष के बारे में तो दो तरह के सिम्टम्स होते हैं। अगर स्थावर और जांगम की बात करें तो पहला कि वो लोकली अगर किसी को लग रहा है तो कैसा सिम्टम्स करेगा, और अगर किसी ने उसको डाइजेस्ट कर लिया है या किसी और मीडियम में मिला के अगर उसको खिला दिया तो जो सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं वो कहलाते हैं जनरलाइज सिम्टम्स। इसके अलावा जब हम आगे जाके अभी जब ये खत्म हो जाएगा उसके बाद बात करेंगे मेटालिक पॉइजनिंग की। तो मेटालिक पॉइजनिंग में जो बेसिकली हमारे सिम्टम्स होते हैं वो दो तरह के हमें देखने के लिए मिलते हैं, एक्यूट और क्रोनिक। ठीक है, मेटालिक और नॉन मेटालिक जितने भी हमारे पॉइजन हैं उनके अंदर जो सिम्टम्स होते हैं वो एक्यूट और क्रोनिक, और स्थावर और जांगम में जो भी सिम्टम्स लिख रखे हैं वो दो तरह के लिख रखे हैं, लोकल सिम्टम्स और जनरलाइज सिम्टम्स। तो लोकल सिम्टम में जो सेम अर्क के अंदर थे वही दोनों सिम्टम सेम इसके अंदर मिलते हैं, वेसिकेशन और इन्फ्लामेशन। ठीक है, वेसिकेशन का मतलब कि जस्ट ब्लिस्टर फॉर्मेशन, क्योंकि बताया ना इरिटेंट्स पॉइजन, और इरिटेंट्स पॉइजन क्या करते हैं वहां पे लोकलाइज ईचिंग और ब्लिस्टर्स की फॉर्मेशन करते हैं। कभी देखा है ना कि जैसे कोई गर्म चीज या गर्म लिक्विड अगर हाथ पे या पैर पे कहीं गिर जाए तो उसके बाद वहां पे क्या होता है, ब्लिस्टर्स की फॉर्मेशन होने लगती है, वहां पे छोटे छोटे छाले उत्पन्न होने लगते हैं। उसी तरह की जो फॉर्मेशन है वो हमारी जितने भी इरिटेंट्स पॉइजन है उन पॉइजन्स पे हमें देखने के लिए मिल जाती है।
कि इरिटेंट पॉइजन क्या करेंगे, कभी भी जब वो किसी भी लोकल पार्ट पे लगेंगे तो वहां पे क्या करेंगे, जो हमारी सुपरफिशियल स्किन है, सुपरफिशियल स्किन को ग्रोथ शुरू करते हैं, क्योंकि वहां पे क्या होता है कि फ्लूइड की एक्युमुलेशन होने लगती है। ठीक है, सेम मैकेनिज्म काम करता है। अगर कभी आप लोगों ने शायद पहले पढ़ा हो कि जब हम अगर पैथोलॉजी में पढ़ा होगा तो उसके अंदर थी इन्फ्लामेशन के बारे में बताया था, फ्लूइड ट्रांसमिशन के बारे में, एक दिन शायद क्लास में ही बात हुई थी। तो क्या होता है कि कभी भी जब कोई स्ट्रॉन्ग इरिटेंट मीडियम है, ठीक है, चाहे वो इरिटेशन पॉइजन्स है, चाहे वो गर्म पानी है, चाहे वो गर्म फ्लूइड है, चाहे वो मोम जैसी कोई चीज है, कोई भी चीज जो लोकली स्किन को इरिटेट कर सकती है, उस कंडीशन में क्या होता है कि जैसी वो स्किन के कॉन्टेक्ट में आएगी, स्किन के कॉन्टेक्ट में आने की वजह से क्या है कि जो हमारी सुपरफिशियल जो स्किन की लेयर है वो धीरे धीरे वहां से प्रोलिफरेट करना शुरू करती है, क्योंकि जैसे वो इरिटेट करेगी, इरिटेट होने की वजह से क्या है कि अंदर हमारी जो भी लिक्विड वो है फ्लूइड्स है वो उस जगह पे एक्युमुलेट होने शुरू हो जाते हैं। उनके एक्युमुलेशन होने की वजह से क्या है कि जहां भी वो इरिटेशन या जहां भी पॉइजन हमारे डायरेक्टली कॉन्टेक्ट में आया है वहां पे ब्लिस्टर्स और ईचिंग की फॉर्मेशन शुरू हो जाती है। दूसरी जो चीज लिखी है लोकल एप्लीकेशन में वो लिखी है इन्फ्लामेशन। इन्फ्लामेशन के पांच साइंस पता है?
Yes sir.
हाँ, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं इन्फ्लामेशन को?
Sir pain swelling.
हाँ ठीक है। बाकी जो सबसे मेन तीन सिम्टम मिलते हैं हमें देखने के लिए, रेडनेस जो बिना किसी चीज से हम एग्जामिन कर सकते हैं, ठीक है, स्वेलिंग मिलेगी जो बाहर से हमें देखने पे पता चल जाएगी, और तीसरी जो चीज वहां हर तरह की इन्फ्लामेशन में हमें कॉमनली देखने के मिलती है राइज इन टेम्परेचर, कि बाहर से कोई भी पेशेंट अगर हम देख रहे हैं, कोई भी स्पॉट हम देख रहे हैं, तो सबसे पहले वो हमें क्या दिखाई देगा, लाल कलर का दिखाई देगा, क्योंकि वहां पे उस दिन भी क्लास में मैंने बताया था ना कि जो हमारी आरबीसी की स्ट्रीम्स होती है वो टूट जाती है। आरबीसी स्ट्रीम टूटने की वजह से क्या है कि जो आरबीसी उसके सेंटर पार्ट में फ्लो करनी चाहिए थी वो उसकी जो एक्सिल पार्ट है, एक्सिल पार्ट की तरफ मूव करने लगती है, जिसकी वजह से वहां पे रेडनेस प्रोड्यूस होने लगती है। दूसरा क्या है कि जब हम उसको देखेंगे तो वहां पे हमें स्वेलिंग दिखाई देगी, वो एरिया हमें फूला हुआ दिखाई देगा, ठीक है, वो जनरलाइज स्वेलिंग भी हो सकती है। और इसके अलावा जैसे हमने अभी ऊपर वाले सिम्टम में बात करी, जैसे पहला डायग्राम में दिखा रखा है वेसिकेशन, कि वहां पे हो सकता है कि स्वेलिंग ही आई हो, और हो सकता है स्वेलिंग आने के बाद वहां पे लोकलाइज जो फ्लूइड है उसकी एक्युमुलेशन भी स्टार्ट हो चुकी है। और इसके अलावा अगर हम उसको हाथ से छू के देखेंगे तो वहां पे क्या मिलेगा हमें, लोकलाइज राइज इन टेम्परेचर, कि वो वाला पार्ट हमें वहां से अदर बॉडी जो पार्ट्स है उनसे थोड़ा सा ज्यादा गर्म फील होगा, ठीक है। तो ये सिम्टम्स मिलेंगे हमें बेसिकली वेसिकेशन और इन्फ्लामेशन, कहाँ पे, अगर उसका किसी भी तरह का जो स्नूही का जो हमें पॉइजन है वो उससे डायरेक्टली कॉन्टेक्ट में आ गया तो।
जनरलाइज सिम्टम्स की बात करें तो जनरलाइज सिम्टम्स में हमें वहां पे देखने के लिए मिलेगा वोमिटिंग, डायरिया, कन्वल्शंस और कोमा, ठीक है, जो उसके अंदर होता है। इसमें एक चीज रह गई जो अभी शायद इसमें स्लाइड में मेंशन नहीं थी, वैसे नोट कर लो कि जो इसके एक्टिव एल्कलॉइड्स होते हैं, इसके अंदर एक्टिव एल्कलॉइड्स होते हैं बेसिकली यूफोर्बियोल, नेरिफ्रोल, नेरिफोलिन और कैल्शियम मेंडिलेट। इसमें से जो बेसिकली यूफोर्बियोल है और नेरिफेरोल है वो दोनों टॉक्सिक मटेरियल्स है, और जो इसके एज एंटीडोट में यूज करते हैं वो यूज करते हैं बेसिकली जो इसके तीसरा कंपाउंड हमने बताया कैल्शियम मेंडिलेट, क्योंकि बताया था ना कि एक्टिव एल्कलॉइड्स में बेसिक, हाँ अच्छा, कि बुक में देख लेना, बुक में बेसिकली इसके अंदर चार एल्कलॉइड्स दिख रखे हैं, यूफोर्बियोल, नेरिफोलियोल, नेरिफोलियन एंड कैल्शियम मैंडेट।
Sir please repeat.
इसमें से जो स्टार्टिंग के दो है यूफोर्बियोल और नेरिफोलियोल, ये दोनों होते हैं बेसिकली इसके टॉक्सिन मटेरियल। जो भी हमारे ये सिम्टम्स और साइन और सिम्टम्स की हमने बात करी, चाहे लोकलाइज सिम्टम्स की है या जनरलाइज सिम्टम्स की, ये दोनों बेसिकली जो सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं ये प्रोड्यूस होते हैं यूफोर्बियोल और नेरिफोलियोल के द्वारा। इसके अलावा जो चौथा इसमें एल्कलॉइड बताया वो बताया गया कैल्शियम मैंडलेट। कैल्शियम मैंडलेट क्या है कि अगर हम कि कोई भी ऐसी कंडीशन है तो बेसिकली जितने भी जो उसमें हम एंटीडोट में आप ये आगे जाके पढ़ेंगे, एंटीडोट में जो भी हम मेडिसिन यूज करते हैं वो बेसिकली यूज करते हैं इसके कैल्शियम कंपोनेंट, क्योंकि कैल्शियम कंपोनेंट क्या करता है, जो इसकी टॉक्सिसिटी है वो उसको धीरे धीरे रिड्यूस करने का काम करता है, ठीक है। उसके उसके बाद बात करते हैं फैटल डोज की। फैट फैटल डोज के बारे में बता रखा है कि जैसे हमने अर्क के बारे में बात करी थी कि अर्क के बारे में जो भी जो इसकी जो फैटल डोज है वो अनसर्टेन है, कि कोई स्पेसिफाई क्राइटेरिया नहीं है। हो सकता है किसी को एक एम एल की डोज में भी असर करे, हो सकता है किसी को दस एम एल की डोज में भी असर ना करे। अर्क और स्नूही दोनों ऐसी चीज है जिनकी कोई भी आज तक फैटल डोज जो आइडेंटिफाई नहीं हो पाई। फैटल पीरियड की बात करें तो लगभग जो इसका फैटल पीरियड है वो होता है बारह से लेकर अट्ठारह घंटे तक, कि जो चाहे इसके लोकलाइज सिम्टम है कि पेशेंट चाहे डेथ हो या ना हो, लेकिन जो उसके सिम्टम्स प्रोड्यूस होने शुरू होते हैं वो लगभग बारह से अट्ठारह घंटे में जो उसके सिम्टम्स है वो स्टार्ट होने से लेके जो उसकी मैक्सिमम सीवियरिटी है उस तक वो पहुंच जाते हैं। अगर किसी पेशेंट की हम अट्ठारह घंटे तक भी अगर उसको ट्रीट ना कर पाए तो उसके बाद जो वो, उसकी जो डोज है वो उसके लिए लीथल प्रोड्यूस होने लगती है, ठीक है। ट्रीटमेंट में क्या करना है, जो अर्क में बताया था सेम अर्क में और स्नूही में ना सिम्टम्स में, ना उसके जनरलाइज ट्रीटमेंट में, और ना ही जो इसकी फैटल डोज और फैटल पीरियड है उनमें कोई डिफरेंस है। अर्क और स्नूही के जो भी सिम्टम्स हमें मिलेंगे, चाहे लिविंग पर्सन में हो या जो पोस्टमार्टम अपीयरेंस है, जो डेड बॉडी है, उनमें जो भी सिम्टम्स मिलते हैं वो बेसिकली बिल्कुल इक्वल मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि जो अर्क के एल्कलॉइड्स होते हैं और जो स्नूही के एल्कलॉइड्स होते हैं वो लगभग एक दूसरे के इक्वली। तो ट्रीटमेंट में भी हमें उसे सेम करना है कि अगर कोई लोकलाइज अगर किसी ने उसको डाइजेस्ट कर लिया, इंजेस्ट कर लिया, तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है, स्टमक वॉश करवाना है। और स्टमक वॉश किससे करना है, जो अर्क में बताया था कि सिंपल या तो नॉर्मल सलाइंस ले सकते हैं या वाटर में सिंपल सॉल्ट को मिला के।
सं, संदेश बंद कर दे भाई, माइक बंद कर दे। संदेश।
संदेश बंद कर दे भाई।
बेटा रिकॉर्डिंग तो तेरी भी हो रही है, तुझे बताता हूँ बाद में क्लास के बाद, रुक जा, तेरा हिसाब करता हूँ। हम्म।
आवाज नहीं आ रही सर।
किसको नहीं आ रही है? हम्म, तो बात कर रहे थे ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट में क्या करते हैं कि बेसिकली अगर उसने जनरलाइज अगर उसको लिया है तो उसको स्टमक वॉश करवाना है। और स्टमक वॉश किससे करना है, या तो नॉर्मल सलाइन यूज कर सकते हैं अगर पेशेंट हॉस्पिटल में आ गया है तो। अगर घर पे ही अगर किसी ने उसको ले लिया है तो सिंपली पानी लेना है, एक लीटर पानी में टेन ग्राम सिंपल सॉल्ट मिलाना है और सिंपल सॉल्ट मिला के उसके अकॉर्डिंग उसकी डोज को डिसाइड करके और उसके सिंपल स्टमक वॉश उसको करवाया जा सकता है। ठीक है, इसके अलावा सेकंड क्या लिखिए, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, कि जो भी उसके अंदर सिम्टम्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, जैसे अगर उसको सीवियर पेन है तो उसको मॉर्फिन यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर उसको कन्वर्जेंस पड़ने शुरू हो गए तो एंटी कन्वर्जिव थेरेपी यूज कर सकते हैं। अगर पेशेंट धीरे धीरे कोमा में जा रहा है तो उसको आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन हम दे सकते हैं, उसको जो आईवी फ्लूइड्स है वो उसके अंदर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। इन सभी चीजों का सिम्टम्स के अकॉर्डिंग उसके जो ट्रीटमेंट है उसको प्लान किया जा सकता है। ठीक है, अगर आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद में जो इसके अंदर सबसे जो अच्छी चीज लिखी गई है वो लिखी गई है मिश्री। उसके अंदर हमने क्या बताया था अर्क के अंदर कि अर्क का जो प्रतिकारक विष है वो क्या लिखा गया उन्होंने, पलाश, कि कोई भी किसी भी तरह की पॉइजन हो अर्क के अंदर तो उसके अंदर पलाश को किसी भी फॉर्म में उसके अंदर यूज कर सकते हैं। उसी तरह इसमें लिखा गया SNUHI के बारे में कि SNUHI बेसिकली क्या है, उष्ण और तीक्ष्ण है, तो उसके उष्ण और तीक्ष्ण गुण को शांत करने के लिए यहाँ पे शीतवीर्य जो मिश्री है उसको लिखा गया है। मिश्री को किसी भी फॉर्म में और किसी के साथ भी उसके अंदर अलग-अलग जो दे रखे हैं उसके अंदर यूज किया जा सकता है। जैसे मक्खन के साथ मिश्री को मिला के उसको सिंपली खाने के लिए दे सकते हैं। मक्खन क्या करेगा, दोनों तरह के काम करेगा कि मिश्री धीरे धीरे जो उसके उष्ण तीक्ष्ण गुण है उसको समन करना शुरू करेगी, और मक्खन क्या करेगा, जो उसकी रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है, जो स्टमक में उसकी रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन हो रही है, धीरे धीरे उसको रिड्यूस करने का फॉर्म करेगा, इमल्सिफिकेशन फॉर्म करता है, जिसकी वजह से जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है वो धीरे धीरे स्लो होने लगती है। इसके अलावा भैंस का कच्चे दूध को मिश्री के साथ मिला के भी सेवन करने का निर्देश किया गया है। भैंस के कच्चे दूध की वजह से भी क्या है कि अगर भैंस का कच्चा दूध अगर हम उसको बॉईल ना करें तो उसके अंदर भी जो क्या होता है, जो फैट कंटेंट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं। तो सेम वही है कि एक तो जो उसके अंदर उसने पॉइजनस एल्कलॉइड्स लिए हैं, SNUHI शीर जो लिया है उसको डाइल्यूट करेगा और इमल्सिफिकेशन करके जो उसकी रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन है उसको धीरे धीरे रिड्यूस करेगा। और मिश्री क्या है कि जो उसका उष्ण और तीक्ष्ण गुण है उसको धीरे धीरे शमन करने की कोशिश करेगा। इसके अलावा शीतल जल के साथ मिला के भी सिंपली मिश्री, अगर घर में मक्खन और भैंस का कच्चा दूध ना मिले तो क्या करना है, सिंपली पानी लेना है, ठंडा पानी लेना है, उसके अंदर मिश्री मिला के उसको सेवन करवाने के लिए दे देना है।
ठीक उसके बाद आता है हमारे पास पोस्टमार्टम अपीयरेंस और मेडिको लीगल एस्पेक्ट। ये पोस्टमार्टम अपीयरेंस की बात करें तो सेम वही है अर्क की तरह कि स्पेसिफाइली कोई भी ऐसी साइन और सिम्टम्स नहीं है जो इसके अंदर देखने के लिए मिले। जितने भी स्थावर विष के बारे में अभी हम आगे बात करेंगे तो स्थावर विष में जो सबसे जो मोस्ट कॉम्प्लिकेटेड चीज है वो पोस्टमार्टम अपीयरेंस है, क्योंकि जब हम मेटालिक पॉइजनिंग की बात करते हैं या जांगम विषों की बात करते हैं तो उनके अंदर हर एक के लिए स्पेसिफाइली क्राइटेरिया है। जैसे अगर किसी ने कॉपर पॉइजनिंग ली है तो उसके अंदर मी लाइंस या ग्रीनिश लाइंस अलग से इंटरनल ऑर्गन्स में हमें देखने के लिए मिल जाती है। कैरोसिन पॉइजनिंग है तो वहां पे हमें अल्सर्स फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं स्थावर विषों की, स्थावर विष में किसी भी तरह के स्पेसिफाइली सिम्टम्स देखने के लिए नहीं मिलते। तो जनरली जो सबकी जो अगर कोई भी पेशेंट आपके पास आया और अगर आपने उसको पोस्टमार्टम किया तो आप ऑर्गन्स को निकाल के स्पेसिफाइली आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हो कि जो इसकी जो स्थावर विष की जो पॉइजनिंग है वो किस वजह से हुई है।